हेलो नमस्कार आप देख रहे हैं वर्ल्ल रिपोर्ट इस वक्त की बड़ी ख़बर के साथ जुद रहा हैं बता दे बिहार के संबिदा करमचारियों के लिए बड़ी ख़बर है जिस परकार से हमने आपको बताया था कि बिहार के सरकारी बिभागों में नियोजित पर काम कर है संबिदा करमचारियों को सरकार ने जिस परकार से आप लोगों के फाइलों को सचिवाले से निकाल करके और डेटर्मिनेशन प्रकिडिया में कहीं न कहीं समानी परसासन बिभाग के पास जो भेजा गया तो आपको बता दे कि इसी बीच बड़ी ख़वर आ रही है कि जिस परकार से परधान सचीब ने सभी जिले के जिला मजिस्ट्रेटों को पतर जारी करके उन्हें अपने तयारियों को ले करके बताया उसी परकार से आपको बता दे कि उसी बीच आमीर सुभानी साहब जो परधान सचीब है उन्होंने स्थिपा दे दिया और कही न कही इसका थोड़ा सा प्रभाव थोड़ा सा इंपेक्ट आप लोगों के कागस पर यानि कि आप लोगों के फाइलों पर पर परने को देखा गय जिसका अभी पुर्ण हो गया था आपको बता दे अगर वह फायल वही समिक्षा के लिए राति तुशे कार्मिक विभाग प्रधान सचीब प्रस्तावित करवा के उसको जो है आप लोग का फायल रुका लेकिन रुकना तो रुकना ही होता है क्योंकि चुनाब नजदीक आ र कि जो तैयारिया चल रही है विभागी अस्तर से वो भी बहुत तेजी से चल रही है और आपको बता दे किसी बीच एक बड़ी ख़बर जो आया है कल की ख़बर हम आपको बताते हैं कि हमें बहुत सारे इमेल्स और मेस्जेस आए इस बात को ले करके कि सर आज कैबिनेट है क् तो सौक हो गए कि हमें पता नहीं है आज के विनेट है और कहां सी यह जानकारी लिख हो गई तो हमें पता चला कि बड़े बड़े जो चैनल है जो संबीदा करमचारियों के छेतर में कहते हैं सर्व स्रेश्ट चैनल है उन्होंने इस बात की रूमर फैल आई है और आपको बता दे की बड़े बड़े चैनल एक परतिष्ठित चैनल होते हैं लोग कहीं न कहीं उन पर विश्वास करता है और आप उनके विश्वास के साथ खिलवार कर रहे हैं यह आपको अपने आप में आपने आप में आपको सरम आना चाहिए कि जिस तरह से आप कर रहे हैं वो बहुत गलत और गलत इंपेक्ट पर रहा है अगर आपके पास जानकारी नहीं हो तो जानकारी आप लिया कीजीए लेकिन समानी परसासन विभाग के जो अधिकारी है उनसे हमने इस बात के बारे में चर्चा किया कि कल कैबिने आज कैबिनेट है क्या सर उन्होंने हमको बताया कि आप लोग सठिया गए है मतलब बिना बात का आप लोग हमको फोन कर देते हैं और आपको यह बताये कि आज कैबिनेट किस अधार पर आप लोग सोच रहे हैं अभी कैबिनेट होना कैसे संभव हो सकता है लगातार जो मानिय पर्धान मंत्री आए उसमें लगातार मानिय मुख मंत्री सहित तमाम बिभाव के जो अधिकारी थे उनके सुरक्षा में लगे हुए थे उनको कहीं न कहीं आये तो उनके अथिम लगे हुए थे सभी फाइलों को वहीं पर वहीं था तो कैसे कैबिनेट हो सकता है तो इस तरह के भढ़ामित खवरों को मत फैलाया कीजिए जो कहीं न कहीं गलक्त इंपेक्ट परता है कहीं न कहीं जो आपको भीवर देख रहे हैं जो आपको देख रहे हैं वो आपसे आसा लगाय हुए बैठे हैं कि आपको बिभागी अस्तर से जानकारी आती है आप उनको उन तक परसारित करने का काम करें तो उनको भ्रामित करने का काम नहीं करें, सभी चैनलों से यही निवेदन है, कि आप लोग अपने अस्तर से विभागयों से जानकारी इला करके, और तमाम संभिदा करमचारियों को देने का काम कीजें, जिससे उनकी जो आस है, उनकी जो पैसेंस है, वो उनका बढ़करार है और उनको जल सजल उनकी मुकाम को हासिल कर ले, तो आपको आगे ख़बर में बढ़ते हैं, और आप लोग को बताते हैं कि कल ऐसी कोई भी बात नहीं थी, कोई भी कैबिनेट नहीं था, और अभी आप लोग के कैबिनेट से कोई भी आप लोग का फाइल कुछ नहीं होने व मुखमंत्री मोहदय का सिंगनेचर नहीं होगा उसको बित विभाग नहीं भेजा जाएगा जो फाइनेंसल कंडिशन देखा जाता है तब तक आप लोगों के लिए रासी कैसे आवंटित हो जाएगी तो तमाम जो जानकारी है वो विभाग से जुरी हुई हम आपको देते हैं लेकिन बहुत सारे ऐसे संभीदा करमचारी भी है जिनको सिर्फ बढ़गलाने वाला डाइवर्ट करने वाला ख़बरों में ज्यादा भिस्वास रहता है इसलिए आप लोगों की गलती है कि आप लोग कहीं न कहीं वैसे चैनलों को सपोर्ट करते हैं तो आप लोगों के हि फाइल जो कि आपको संविदा करमचारियों का लगातार बता रहा है कि कैडर में जो 44 विभाग का अभी सेलेक्शन हुआ है उसका जो काम परगती से चल ला है जब तक पूरा नहीं होगा तब तक एक-एक करके तो नहीं भेजा जा सकता है इसलिए हमने आपको बताया यह अभ बड़े-बड़े अधिकारियों को भी इस चुनाब ड्यूटी में लगाया जाएगा तो कही न कहीं काम परभावी तो होगा तो आप लोगों से यही कह रहा है कि लगतार सही खवरों के साथ जुरे सही खवर को देखे जिससे आप लोगों कहीं भरमित देखने को नहीं मिल कैबिनेट अभी होना संभव नहीं है और आप लोगों के कैबिनेट से अभी कुछ मिलने वाला भी नहीं है तो इस बात को आप लोग बेफिक्र हो जाए और आपको बता दे कि आप लोगों के संभिदा करमचारियों के बिभागों के जो कुछ नाम है उनके बारे में सौट आउट करके आप लोगों को बताते हैं ताकि आप लोगों के काम भी बहुत जो अस्तर है उसके हिसाब से हो रहा कुछ भीवाओं का जो है पत्र भी फिर से फिर से पत्र मिला है CMO में बता दे आप लोगों को की कुछ भीवाओं का मिला है उस पर प्रतिकिरिया भी आया है 4500 पर्ति महा मिलता है ये भिहार बिजली मानबल के लिए है जो बिजली विभाग में काम कर रहे है बतादे उन्हें मातर 4500 रुपे पर्ति महा मिलते हैं कमिटी ने इन्हें निवंतम वेतन सब्ता में चुटी रास्टिय चुटी EPFO, ESI, 252,6,6, पूर्ती, इलाज के लिए 25,182, आसृतों की नेयुक्ती बैंक से भुगतान कंपनी की सूची में नाम सामिल करने ऊवर टाइम समेत अनसुबधाय इसे सरकार ले करके दे इसको ले करके सरकार को पत्र मिला है आप बताईए आप लोगों ने पतर दिया है हमें कैसे मालूम है तो हम विभागी अस्तर से जुरे हुए हैं और विभागी अस्तर से जानकारी ला करके देते हैं और इसके लिए हमें expense भी जाता है अधिकारी पर हम खर्च करते हैं ताकि वो हमें सही जानकारी ले करके देने क काम करें और आप लोग बताये कि ये स़ही जानकारी है कि नहीं ये आप लोग खुद डिसाइड कीजिएगा आगे आपको बता दे कि गराम कचारी सचीव है जिनके पर्देश अध़क्ष ने कहा कि गराम कचारी सचीव को सरकारी सेवक घोसित किया जाए साथ ही कहा कि हमारी मांगे पूरी हो, परमुख मांगों में सचीव का मांदे 30,000 रुपे परतिमा करने, सेवा कारिकाल को 60 वर्स करने, EPFO और EPF का लाब देने मुल्ल होने पर, मिर्तु होने पर उनके आसरितों को 10,000,000 रुपे का मुआपजा आदिसामिल है, अब आपको बता दे कि बिहार, लोहिया, स्वक्ष, परवेक्षक का भी जो है, पत्र सौपा गया है, कमिटी ने नियुन्तम वेतन सब्ता में छुट्टी रास्टिय, छुट्टी भविस्त निदी, ESI, पाचान पत्र, दो लाग छती पूर्ती इलाज के लिए तमाम जो 25,000 रुपे की रासी है, सरकार देने का काम करें, और सरकार जिस अधार पे काम कर रही है, आप लोगों के कामों में थोड़ा सा लेट लतीफ लग सकता है, लेकिन कोई भी सरकार आ करके आप लोगों के हितों कि लोगों का थि आच्छे तरिके से होने जा रहा है जो कोई भी मन्तरी कोई भी बाद में आए तो आप लोग के फाइल को खारीज नहीं कर सकता है